हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप सभी का आपके अपने इस चैनल IGNOU GUIDANCE में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है और मैं आरती। चलिए आइए, आज का जो वीडियो है BPSC-133 का है और इसमें यूनिट थ्री ले लेते हैं, सॉरी ब्लॉक थ्री ले लेते हैं और ब्लॉक थ्री में यूनिट आज हम यहाँ पे फाइव लेंगे। ब्लॉक वन टू कंप्लीट हो चुकी है जिसमें यूनिट फोर तक हमने लिया है। अब इसमें ब्लॉक फाइव ले लेते हैं, संसदीय और अध्यक्षीय व्यवस्था। ठीक है, तो ये इसमें सिर्फ एक ही यूनिट लेंगे, सिर्फ फाइव लेंगे क्योंकि ये बड़ा यूनिट आपका है, इसको आपको अच्छे से समझना होगा और ये वेरी इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि इससे एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा, एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, चाहे वो संसदीय प्रणाली की विशेषता पूछ लिया जाए, ठीक है, चाहे सरकार के प्रमुख नेतृत्व पूछ लिया जाए, या फिर चाहे यहाँ पर राष्ट्रपति की जो शक्तियां होती हैं वो पूछ लिया जाए। ठीक है, राष्ट्रपति को कानून बनाने का क्या-क्या अधिकार है, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये आपके लिए यूनिट हो जाता है। तो चलिए देख लेते हैं संसदीय प्रणाली का अर्थ और उसकी विशेषताएं क्या-क्या है। ओके राइट, चलिए संसदीय प्रणाली का अर्थ और उसकी विशेषताएं देख लेते हैं। तो संसदीय प्रणाली का मतलब सरकार के उस रूप से है जिसमें सरकार की कार्यपालिका और विधान शाखा, विधानसभा शाखाएं आपस में जुड़ी हुई होती हैं। ठीक है, इसमें कार्यपालिका विधानसभा से तय की जाती है, मतलब जो जिसके प्रति जिम्मेदार और जवाबदेह होती है और उसके द्वारा खारिज भी की जा सकती है। तो समझिएगा, संसदीय प्रणाली का मतलब होता है सरकार के उस रूप से, यानी सरकार के अंतर्गत आती है और सरकार की जो कार्यपालिका होती है, जो कामों को करती है और जो विधानसभा शाखाएं आपस में, विधानसभा की जो, अ, जितनी भी ब्रांचेज होती है, शाखाएं, वो आपस में सब जुड़ी होती हैं और इसमें कार्यपालिका जो होती है विधानसभा से, विधानसभा के द्वारा कार्यपालिका बनाई जाती है और जो विधानसभा के प्रति जवाबदेह और जिम्मेदार होती है। ठीक है, और जिसके द्वारा यानी विधानसभा के द्वारा कार्यपालिका क्या होती है, खारिज भी की जा सकती है। तो यहाँ पर जो गार्डनर है उन्होंने ये कहा है कि सरकार का संसदीय रूप वह व्यवस्था है जिसमें अविलंब और कानूनी तौर पर वास्तविक कार्यपालिका, मंत्रालय, मंत्रिमंडल अपनी राजनीतिक नीतियों और कार्यों के लिए विधानसभा इसकी किसी एक शाखा के प्रति जिम्मेदार होती हैं। यानी कि जो भी मंत्री, मंत्र, सॉरी, मंत्रालय या मंत्रिमंडल की जो राजनीतिक राजनीति होती है, कार्यों, जो कार्य होते हैं, तो आप सिंपल भाषा में कह सकते हैं कि यह एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें कानूनी तौर पर मंत्रालय या मंत्रिमंडल की जो भी राजनीतिक राजनीतियां या नीतियां होती हैं, कार्य होते हैं, वो विधानसभा या किसी एक शाखा के प्रति जिम्मेदार होती है। ठीक है, राइट।
ओके, यहाँ पे कार्यपालक यानी राज्य का मुखिया लापरवाही का ज़िम्मेदारी लेता है, लापरवाही की ज़िम्मेदारी लेता है। इस प्रणाली की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो ब्रिटेन में हुई थी और इसे Bharat, Japan, Germany, Italy, Sweden, Canada, New Zealand, Israel, Australia आदि देशों ने अपनाया है, ठीक है, संसदीय प्रणाली को। तो संसदीय प्रणाली की अपनी विशिष्ट विशेषताएँ होती हैं जो राष्ट्रपति प्रणाली से अलग होती है, ठीक है। और इसकी जो प्रमुख विशेषताएँ हैं वो कौन-कौन सी, ये देख लेते हैं। तो दो कार्यकारी प्रमुख होते हैं संसदीय प्रणाली में, ठीक है। कार्यपालिका और विधानसभा होती है संसदीय प्रणाली में। सामूहिक ज़िम्मेदारी होती है संसदीय प्रणाली में। सरकार के प्रमुख, सरकार के प्रमुख का नेतृत्व होता है संसदीय प्रणाली में और तय अवधि का अभाव भी होता है इस प्रणाली में। तो अब चलिए एक एक करके सबको देख लेते हैं। तो ये संसदीय प्रणाली की विशेषताएँ हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट है। ओके राइट, पहले ले लेते हैं दो कार्यकारी प्रमुख, ठीक है ना। तो दो कार्यकारी प्रमुख में यहाँ पर संसदीय प्रणाली में दो कार्यकारी प्रमुख होते हैं। दो कार्यकारी प्रमुख का मतलब क्या होता है? दो काम करने वाले प्रमुख लोग। एक राज्य प्रमुख होता है और दूसरा सरकार का प्रमुख, क्योंकि संसदीय प्रणाली संसद तो दोनों की होती है, केंद्र की भी होती है, राज्य की होती है। तो जो राज्य की होती है तो राज्य प्रमुख हो गया, जो केंद्र की होती है वो सरकार का प्रमुख हो गया, ठीक है। तो दोनों की भूमिकाएँ एक दूसरे से अलग हैं। क्यों? क्योंकि राज्य प्रमुख राज्य का प्रतीकात्मक या कल्पित मुखिया प्रतिनिधि होता है, वो राज्य का होता है और उसकी भूमिका मुख्य रूप से गैर राजनीतिक, औपचारिक और प्रतीता सॉरी प्रतीकात्मक होती है, यानी कि जिसमें वास्तविक शक्ति जो होती है वो सरकार के मुखिया के पास होती है। मतलब विधानसभा का जो विधायक हो, विधानसभा का जो नेता होता है, यानी कि जो मंत्री, जो मंत्री होता है, जो मुख्यमंत्री होता है, राज्य शक्ति की यदि बात करते हैं तो पूरी जो शक्तियाँ होती हैं उसके पास होती हैं। तो राज्य का मुखिया या तो वंशानुगत होता है या निर्वाचित होता है। भारत में तो निर्वाचित है राज्य का मुखिया, यानी कि जो मुख्यमंत्री होता है। तो Britain, Spain, Belgium, Denmark, Netherland, Japan में राज्य के प्रमुख संवैधानिक सम्राट होते हैं जो वंशानुगत होते हैं, यानी इन राज्यों में स्थित वंशानुगत उत्तराधिकार के अनुसार आगे बढ़ती है, ठीक है ना। और भारत, जर्मनी, इटली, ऑस्ट्रिया और आयरलैंड और इजराइल जैसे अन्य देशों में राज्य का चयनित मुखिया होता है, जिसे राज अध्यक्ष यानी गैर कार्यकारी कहा जाता है, तो राज अध्यक्ष कहा जाता है, ठीक है ना। तो राज्य के प्रमुख के पास बहुत सी शक्तियाँ होती हैं और इन बहुत शक्तियों से बहुत वो काम करता है, जैसे सरकार और अन्य मंत्रियों अधिकारियों को मुखिया की नियुक्ति करना, ठीक है ना। सरकार जो अन्य मंत्री होते हैं अधिकारी के, जिसे राज्यपाल बोलते हैं, सॉरी राज्य अध्यक्ष यानी राज्यपाल बोलते हैं। आ, करना, कानून और संधियों को स्वीकृति देना, दुनिया के मामलों में अपने अपने राज्य का प्रतिनिधित्व करना, सम्मान देना, राजदूतों, आयुक्तों और राज्य के मुखिया का अन्न का स्वागत करना, ये मेन काम होता है, ठीक है। तो इन शक्तियों और कार्यों को औपचारिक कारण राज्य का प्रमुख केवल एक अपक्षपाती कल्पित मुखिया होता है। कल्पित यानी सोचा हुआ, जो राज्य सरकार द्वारा बिठाया हुआ, गठित किया हुआ, भेजा हुआ होता है, ठीक है ना। जो किसी का भी पक्षपाती नहीं होता, वो किसी विशेष उससे आप बोल सकते हैं पार्टी से नहीं होता है कि अगर वहाँ कांग्रेस की सरकार है तो कांग्रेस का होना चाहिए, भाजपा की तो भाजपा का होना चाहिए, ऐसा नहीं है। तो सरकार का प्रमुख सरकार का एक राजनीतिक नेता होता है, ठीक है, और जो एक राज्य में वास्तविक कार्यकारी के रूप में कार्य करता है और निर्णय लेता है और राजनीतिक जिम्मेदारियों को पूरा करता है। तो भारत के प्रमुख को और सॉरी राज्य के प्रमुख को भारत, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया, जापान के प्रधानमंत्री और जर्मनी और ऑस्ट्रिया के कुलाधिपति के रूप में और नीदरलैंड में मंत्री राष्ट्रपति के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो देखिए, भारत, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया, जापान प्रधानमंत्री, जापान में प्रधानमंत्री किसको, किसको? राज्य के प्रमुख, राज्य के प्रमुख को, ठीक है ना। और ऑस्ट्रिया में कुलाधिपति के रूप में जाना जाता है, नीदरलैंड में मंत्री राष्ट्रपति के रूप में जाना जाता है, ठीक है, ओके। चलिए अब आगे देख, कार्यपालिका और विधानसभा का संलयन देख लेते हैं, क्योंकि दूसरा है ना। तो संसदीय प्रणाली में सरकार की विधायी और कार्यकारी शाखाओं के बीच शक्तियों का कोई स्पष्ट विभाजन नहीं होता है, मतलब शक्तियों का संलयन होता है, शक्तियां मिली हुई होती हैं, ठीक है। और जो शक्तियां होती हैं वो सरकार के अंगों के अधिकार का विलय करने वाले एक संवैधानिक सिद्धांत को संदर्भित करती है, यानी वो सिद्धांत होता है वो संविधान का होता है। और विधानसभा और कार्यपालिका का संलयन संसदीय प्रणालियों के मुख्य रूप से चार रूपों में मौजूद होता है। अब वो मुख्य रूप कौन कौन से चार रूप? सबसे पहले कार्यपालिका यानी प्रधानमंत्री सहित मंत्रिमंडल और समिति होती है, विधानसभा से तैयार की जाती है और इसके प्रति जवाबदेह रहती है, ठीक है ना। और एक नई सरकार यानी प्रधानमंत्री उसका जो मंत्रिमंडल होता है का गठन तब होता है जब वह पहली बार विधानसभा से विश्वास मत हासिल करती है। और विश्वास मत का अर्थ नए प्रधानमंत्री और उसके मंत्रिमंडल के प्रति समर्थन व्यक्त करने वाले विधायकों के मत से होता है, ठीक है ना। विश्वास मत तो हम लोग को पता है कि जितने भी विधायक होते हैं अगर उनके फेवर में हो जाते हैं तो वो विश्वास मत हासिल कर लेते हैं, उनके अगेंस्ट हो जाते हैं तो विश्वास मत हासिल नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो कार्यपालिका विधानसभा के सदस्यों के समर्थन के बिना अपने विधायी प्रस्तावों को उत्तीर्ण नहीं कर सकती, पास नहीं कर सकती है, ठीक है ना। याद रखिएगा, कार्यपालिका जो विधानसभा के सदस्य होते हैं उनके समर्थन के बगैर किसी भी चीजों को वो पास नहीं कर पाती, ठीक है, ओके।
कार्यपालिका के सदस्य विशेष रूप से मंत्रिमंडल के मंत्रियों द्वारा अपने संबंधित विभागों की गतिविधियों के बारे में विधानसभा के सदस्य होते हैं, उनके द्वारा जो सवाल पूछे जाते हैं उनका सवाल, सॉरी, जवाब देना, जो सवाल पूछे जाते हैं उनका जवाब देना इनका दायित्व बनता है, काम बनता है किनका, कार्यपालिका के सदस्यों का, ठीक है ना। फिर दूसरा, कार्यपालिका के जो सदस्य होते हैं वो विधानसभा के सदस्य भी होते हैं। तीसरा, विधानसभा अविश्वास प्रस्ताव को पारित करके कार्यकाल पूरा होने से पहले सरकार को सत्ता से हटा सकती है, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पे विधानसभा कहाँ होती है, विधानसभा राज्यों में होती है, इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है ना। कहाँ होती है, विधानसभा राज्यों में होती है, ओके। तो अविश्वास प्रस्ताव मत विधानसभा के बहुमत का एक मत होता है जो सत्ताधारी प्रधानमंत्री में विश्वास की कमी को दर्शाता है। लेकिन यहाँ पर प्रधानमंत्री की बात चल रही है, जबकि अगर विधानसभा की बात चलती है तो यहाँ पे प्रधानमंत्री नहीं, यहाँ पे बल्कि मुख्यमंत्री होना चाहिए। यदि लोकसभा की बात चलती है, राज्यसभा की, सिर्फ सभा की बात चलती है तो फिर प्रधानमंत्री होना चाहिए। तो चौथा, प्रधानमंत्री अपने कार्यालय की समाप्ति से पहले विधानसभा को भंग कर और नए चुनावों की आज्ञा दे सकता है। तो यहाँ पे देखिए कार्यपालिका और विधानसभा का संलयन यदि पूछा जाता है कि कार्यपालिका विधानसभा के क्या कार्य होते हैं या कार्यपालिका विधानसभा से किस तरह अलग नहीं है, कार्यपालिका विधानसभा से कोई भी संबंधित क्वेश्चन पूछा जाए या इन दोनों में से एक से क्वेश्चन पूछा जाए तो आंसर आपको यही लिखना होगा यहाँ पे, ठीक है ना। तो एक बार फिर से देख लेते हैं कि आखिर क्या-क्या चीजें इसमें होती हैं, ठीक है। तो वेरी इंपॉर्टेंट होता है कि सबसे पहले कि विधानसभा से विश्वास मत हासिल किया जाता है। कौन मत हासिल करता है? प्रधानमंत्री। एक नई सरकार जब होती है, जब उसका गठन होता है तो पहली बार विधानसभा से मत हासिल करती है, ठीक है। और विश्वास मत का अर्थ होता है कि जो प्रधानमंत्री होते हैं और जो उनके मंत्री मंडल के प्रति समर्थन व्यक्त करने वाले विधायकों से होता है जो चुन के आते हैं, ठीक है। कार्यपालिका विधानसभा के सदस्यों के समर्थन के बिना अपने प्रस्ताव को पास नहीं करती है। कार्यपालिका के जो सदस्य होते हैं वो विशेष रूप से मंत्रिमंडल के मंत्रियों द्वारा, उनके संबंधित विभागों द्वारा, जो भी सदस्यों द्वारा सवाल पूछे जाते हैं उनका जवाब देना जरूरी होता है। फिर कार्यपालिका के सदस्य विधानसभा के सदस्य भी होते हैं और विधानसभा अविश्वास प्रस्ताव को पारित करके कार्यकाल पूरा होने से पहले ही सरकार को सत्ता से हटा सकती है। और अविश्वास प्रस्ताव मत विश्वास के बहुमत का एक मत होता है, यानी जो प्रधानमंत्री में विश्वास की कमी को दिखाता है। जनरली मान लीजिए सपोज that Congress और भाजपा की सरकार है, अब कांग्रेस को लगे कि नहीं इनके बहुत से ऐसे विधायक हैं जो इनके साथ में नहीं है, इनसे असंतुष्ट हैं, इनके कामों से असंतुष्ट हैं, जनरली खरीद फरोख्त इन्हीं में चलता है और वो कह देते हैं कि इनकी सरकार को ही बहुमत नहीं मिला है, इनके बहुत से विधायक हैं जो बागी हो रहे हैं वो मेरे साथ हैं, तो वो बहुमत चाहते हैं, एक बार परीक्षण चाहते हैं। तो इस कंडीशन में एक परीक्षण होता है, बहुमत होता है वहां पे, और वहां पे जितने भी जो प्रधानमंत्री होते हैं, जो सरकार का दल होता है वो उसमें पार्टिसिपेट करते हैं विधायक लोग और उसमें उनको वोट दिया जाता है। तो वोट अगर उनके अगेंस्ट में होता है तो मतलब सरकार वहाँ पे गिर गई, और अगर उनके फेवर में जाता है तो सरकार कायम है, बनी हुई है। तो प्रधानमंत्री अपने कार्यकाल के समाप्त से पहले विधानसभा को भंग कर सकता है, नए चुनाव की आज्ञा दे सकता है, ठीक है। फिर सामूहिक ज़िम्मेदारी भी होती है, तो ये भी देख लेते हैं। सामूहिक ज़िम्मेदारी का सिद्धांत संसदीय प्रणालियों की एक और महत्वपूर्ण विशेषता होती है, ठीक है। अभी विशेषताएँ हम पढ़ रहे हैं, वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चंस आपके लिए हो सकता है। और यह सिद्धांत बताता है, क्या बताता है कि संपूर्ण रूप से मंत्रिपरिषद को सार्वजनिक रूप से साथ ही विधानसभा में सभी सरकारी निर्णयों का समर्थन करना चाहिए, ठीक है ना। मतलब सरकार के सभी कार्यों के लिए मंत्रिपरिषद समान रूप से जिम्मेदार हो, ठीक है, समान रूप से जिम्मेदार हो, हाँ। और सामूहिक नीतिगत निर्णय के बाद मंत्रिपरिषद का कोई भी सदस्य सरकार के कार्यों को रद्द नहीं कर सकता है। तो सरकार के साथ में जितने भी उनके मंत्री होते हैं वो हर एक काम के लिए जिम्मेदार होते हैं और जो भी सरकार का निर्णय होता है वो उनके साथ में होते हैं और लिए गए निर्णय को जो है वो रद्द नहीं कर सकता, मतलब कोई भी सदस्य रद्द नहीं कर सकता है। तो मंत्रिमंडल में लिए गए निर्णय को सामूहिक निर्णयों के रूप में मान लिया जाता है और जो सदस्य होते हैं उनके द्वारा समर्थन भी किया जाना आवश्यक होता है और जो किया भी जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे देख लेते हैं कि मंत्रिपरिषद का एक सदस्य जो विधानसभा या जनता में सरकार के फैसलों का समर्थन नहीं कर सकता। मान लीजिए कोई एक ऐसा सदस्य है जो विधानसभा या जनता के के बारे में भलाई में सोचता है, हम उसको लगता है कि सरकार का जो फैसला है वो सही नहीं है, वो उसका समर्थन नहीं करता है, तो उसके द्वारा मंत्रिपरिषद से इस्तीफा देने की उम्मीद होती है। तो यह सिद्धांत एकता को सुनिश्चित करता है और मंत्रिपरिषद में संतुलन संयम को प्रोत्साहित करता है, तो वो चाहे तो इस्तीफा दे सकता है, ठीक है। ये मंत्रिमंडल की उत्तरजीविता और दक्षता के को प्रभावित करते हैं और खास तौर पर जब गठबंधन सरकार होती है, जब बहुत सारे दलों को मिलकर एक सरकार बनती है, ठीक है ना। जैसे पहले के हम इसको बोलते हैं भाजपा का नाम पहले कहते हैं एनडीए था, ठीक है ना, जो बहुत सारे सरकार दलों को मिलाकर बनती थी। कांग्रेस भी बहुत सारे दलों को मिला के बनी बनी थी सरकार। तो इसमें क्या होता है कि इसके मंत्रिमंडल के सदस्य विभिन्न राजनीतिक दलों से होते हैं और उनके अलावा सामूहिक ज़िम्मेदारी का सिद्धांत भी जो होता है विधानसभा में पेश किए जाते हैं और उसके बाद पहुँचने में योगदान देते हैं, क्योंकि इसमें सभी की विचारधाराएँ, विचार अपने अलग अलग होते हैं, क्योंकि एक पार्टी से नहीं होते हैं, बहुत सारी पार्टी से होते हैं। तो जो इस प्रकार की सरकार होती है, इनके प्रस्तावों को आसानी से पारित करने में सक्षम बनाया जाता है, क्योंकि सभी के विचार अलग होते हैं, जो मैंने कहा। और मंत्रिमंडल के सदस्य स्वयं विधायक और बहुमत दल के वरिष्ठ नेता सॉरी नेता होते हैं। इसलिए आलोचकों का तर्क है कि सामूहिक ज़िम्मेदारी का सिद्धांत मूल रूप से संतुलन को और संयम को प्रोत्साहित करने के बजाय अनुशासित दल के लक्ष्य को प्राप्त करने का साधन है। तो ये हो गया आपका सॉरी सामूहिक ज़िम्मेदारी। अब सरकार के प्रमुख नेतृत्व ले लेते हैं, ठीक है, कि सरकार का प्रमुख नेतृत्व क्या है, वेरी इंपॉर्टेंट है।
संसदीय प्रणालियों में दिन प्रतिदिन के आधार पर वास्तविक शक्ति प्रधानमंत्री और कुलपतियों के हाथों में रहती, ठीक है ना। तो संसदीय प्रणाली में क्या होता है कि जो मेन शक्तियाँ होती है वो प्रधानमंत्री या फिर जो कुलपति होते हैं उनके हाथ में रहती है, और जो प्रधानमंत्री होता है वो मंत्रिपरिषद, विधानसभा और बहुमत दल का नेता होता है। यहाँ पे विधानसभा का मतलब लोकसभा से होता है, ठीक है ना। और इस वजह से वह शक्तियों की एक विस्तृत जो श्रृंखला होती है उसकी वो प्रैक्टिस करता है, जिससे वह अधिकांश संसदीय प्रणालियों में शक्तिशाली नेता बन जाए और उसकी सलाह के आधार पर राज्य के शीर्ष प्रमुख मंत्रियों और केंद्र राज्य के अन्य महत्वपूर्ण अधिकारियों की नियुक्ति करते हैं, ठीक है ना। किसके सलाह पर? प्रधानमंत्री की सलाह पर राज्य के जो शीर्ष प्रमुख होते हैं, शीर्ष प्रमुख का मतलब जो राज्यपाल होते हैं और केंद्र के जो अन्य महत्वपूर्ण अधिकारी होते हैं उनकी नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री करता है, ठीक है। तो मंत्रियों के बीच विभागों का आवंटन और फेरबदल करते हैं, कौन करता है? प्रधानमंत्री करते हैं। और मंत्री को खारिज करते हैं, सम्मान देते हैं और विधानसभा के सत्रों को मुलतवी यानी कि खत्म करते हैं, ठीक है ना। बोलते हैं ना कि जब विधानसभा का सत्र चलता है तो एक अभिभाषण का आता है, शुरू का आता है और एक लास्ट का होता है। तो लास्ट में प्रधानमंत्री अभिभाषण में राष्ट्रपति शुरू में जाते हैं और खत्म करने का काम किसका होता है? प्रधानमंत्री का होता है, लास्ट में उनका भाषण होता है। तो विधानसभा विशेष रूप से लोकप्रिय और निचले सदन, देखिए अब यहाँ पे विधानसभा में दे दिया कि विशेष रूप से लोकप्रिय या निचले सदन जो होते हैं, तो खासतौर पर निचला सदन कौन सा हो गया यहाँ पे? राज्यसभा, सॉरी लोकसभा जो होगा, जिसको मैं बार बार बोल रही हूँ, को भंग करते हैं। और इस प्रकार तो यहाँ पर जो लोकसभा होता है वो निचला सदन होता है, ठीक है ना। तो उसको किसको भंग करने का हक होता है? प्रधानमंत्री को होता है। और सरकार का प्रमुख वास्तविक शक्ति वो यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। राज्य का प्रमुख जो केवल शीर्ष प्रमुख के रूप में कार्य करता है, ठीक है, यानी कि जो राज्यपाल होते हैं। तो यहाँ पर डलगसे वार्ने ने कहा इसको हम छोड़ देते हैं। तो हमने यहाँ पे देखा कि जो प्रधानमंत्री होता है वो सभी स्थितियों संसदीय प्रणालियों में समान रूप से शक्तिशाली नहीं होते। मतलब प्रधानमंत्री ऐसी स्थिति में अपेक्षाकृत अधिक शक्ति प्रदान करता है जहाँ सरकार एकल बहुमत वाले पक्ष द्वारा बनाई जाती है। जो मैंने कहा जैसे भी भाजपा की सरकार है तो सिर्फ भाजपा की सरकार है, वहां पे भाजपा के सभी विधायक हैं, तो वहां पर उसका पूरा एक प्रभुत्व है। लेकिन जहाँ पे बहुत सारे राजनीतिक दलों से मिलकर सरकार बनाई जाती है वहां पे निर्णय लेने, डिसीजन लेने में, किसी भी बिल को पास करने में प्रॉब्लम होती है। तो जहाँ गठबंधन की सरकार होती है वहां प्रधानमंत्री की शक्ति के प्रमुख निर्धारक हो जाते हैं। मतलब अब उनके दल की विधायी शक्ति हो जाती है, उनके दल में एकता की मात्रा, मंत्रियों को नियुक्त करने हटाने की उनकी क्षमता, मंत्रिपरिषद के संबंध में मंत्रियों को नियुक्त करना, अब क्योंकि बहुत सारे दलों से मिलकर के जब कोई सरकार बनती है तो वहाँ पे हर एक दल के लोगों को लेकर चलना होता है। हर एक दल के लोगों को कोई ना कोई पोजीशन, स्थान केंद्र में या केंद्रीय उसमें या किसी ना किसी कैबिनेट में देना पड़ता है, तो वहाँ पे बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर संसदीय प्रणाली में सरकार के प्रमुख स्थिति को के मूल्यांकन के लिए तीन प्रकार की संसदीय सरकार की पहचान की गई है, जॉन मैककार्की में की है। मंत्रिमंडल सरकार, ठीक है, पहला प्रधानमंत्री सरकार और मंत्री सरकार। मंत्रिमंडल सरकार में मंत्रिपरिषद को व्यापक निर्णय लेने का अधिकार प्राप्त है और मंत्रिमंडल की बैठकों में निर्णय लिए जाते हैं और मंत्री प्रधानमंत्री इन बैठकों में मुख्य रूप से कुर्सी संभालते हैं। और इसी प्रकार संसदीय सरकार विशेष रूप से फिनलैंड से संचालित होती है, जहां का प्रधानमंत्री सरकार में प्रधानमंत्री सबसे शक्तिशाली कार्यकारक होता है, जो विभिन्न मंत्रियों के साथ सीधे व्यवहार करता है। और सबसे अच्छा उदाहरण जर्मनी का है, जहां विधानसभा के प्रधानमंत्रियों की जवाबदेही कुलाधिपति के कार्यालय के माध्यम से मौजूद होती है, जिसे जर्मनी के विधानसभा के बुंडेस्टैग नामक निचले सदन द्वारा नियुक्त किया जाता है। तो यहाँ पर हम देख सकते कुलाधिपति, कुलाधिपति का मतलब होता है यहाँ पर, सॉरी जो मैंने राज्यपाल कहा था गलत कहा था, कुलाधिपति का मतलब होता है जो उस सदन का अध्यक्ष होता है, कुल अध्यक्ष जो होता है वो कुलाधिपति होता है। जैसे लोकसभा का होगा तो लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा का होगा तो राज्यसभा अध्यक्ष। मैं यहाँ पे इसको थोड़ा सा सुधारना चाहूंगी, ठीक है। तो जब कुलाधिपति विधानसभा के प्रति जवाबदेह होता है और मंत्री स्तरीय सरकार में मंत्रियों के पास अपने उन सब, अब देखिए ना जब डिबेट वगैरह होती है, इन जब इनका शीत वाला काल चलता है, कोई भी काल चलता है, प्रश्नोत्तर वाला काल प्रश्नोत्तर चलता है, शून्य काल चलता है, तो वहां पे जो अध्यक्ष होते हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है सबको शांत कराना, सबसे क्वेश्चन पूछना, आंसर देना, सबका नाम ले लेके बुलाना। आपने तो देखा ही होगा, सब चीज हम देखते हैं। और अगर कोई अभद्रता करता है, कोई अनुशासन में नहीं रहता, तो उसको वहां से सदन से बाहर भी निकाल दिया जाता है, कुछ दिन के लिए सस्पेंड कर दिया जाता है। कभी कभी लोग किसी के खिलाफ या प्रधानमंत्री राष्ट्रपति किसी के खिलाफ ज्यादा बोल देते, गलत बोल देते, गलत वर्डों का उपयोग कर लेते, तो वहां पे हर चीज रिकॉर्डिंग होती है, रिकॉर्डेड होती है, तो उसको उस वर्ड, उस शब्द को वहां उस रिकॉर्ड से हटा दिया जाता है। तो ये चीजें होती हैं, ठीक है ना, राइट। अब फिर तय अवधि के अनुपस्थित संसदीय प्रणाली में कार्य काल की तय अवधि मौजूद नहीं होती है, यानी कि विधानसभा जो होता है आमतौर पर निचले सदन यानी जो लोकसभा होता है, एक अविश्वास प्रस्ताव के माध्यम से अपनी अवधि के समाप्ति से पहले सरकार को हटा सकती है, जिसे अविश्वास प्रस्ताव कहते हैं, ठीक है ना। और जो प्रधानमंत्री होता है निचले सदन का, क्योंकि लोकसभा का मेन होता है प्रधानमंत्री, ठीक है ना, अपने कार्यकाल को पूरा होने से पहले विधानसभा को भंग कर सकता है और अपने पक्ष के लिए चुनावी सरकार का लाभ उठाने के लिए नया चुनाव करवा सकता है। तो यहाँ पे एक तय अवधि की अनुपस्थिति, एक तय सीमा नहीं होती है संसदीय प्रणाली में, ठीक है। लेकिन हमारे यहाँ तो है, लेकिन वही अविश्वास प्रस्ताव आ गया और अगर उसमें सरकार गिर गई तो फिर चुनाव हो जाते हैं, अगर विपक्ष वाली नहीं वो कर पाई तो।
फिर संसदीय प्रणाली में अब सरकार देख लेते हैं, ठीक है ना। तो संसदीय प्रणाली की अभी हमने विशेषताएं देखी हैं। संसदीय प्रणाली में सरकार क्या है? तो देखिए, संसदीय प्रणाली में प्रधानमंत्री और मंत्रियों की मंत्रिपरिषद या मंत्रिमंडल युक्त विधानसभा या सरकार अलग से नहीं चुनी जाती, बल्कि विधायी चुनावों के विधायी चुनावों के आधार पर बनाई जाती है, ठीक है, जो नियमित रूप से आयोजित किए जाते हैं चुनाव। जैसे अभी इलेक्शन हुआ तो अधिकांश संसदीय राज्यों में विधानसभा के लिए चुनाव हर चार या पांच साल में होते हैं। हमारे भारत में हर पांच साल में चुनाव होता है, चाहे वो विधानसभा का हो या फिर चाहे वो लोकसभा का हो। तो उदाहरण के लिए भारत में लोकसभा, भारत का जो निचला सदन है, कि चुनाव पांच साल बाद होते हैं, जबकि जर्मनी में बंडेस्टैग के कार्यकाल चार साल का होता है। एक विधायी चुनाव का, अगर मान लीजिए जर्मनी का पूछेगा लेकिन पूछ भी लेता है तो आप थोड़ा बंडेस्टैग याद रखिएगा, ठीक है ना, वहाँ के लोकसभा का नाम है, जैसे यहाँ लोकसभा कहते हैं तो वहाँ बंडेस्टैग उसको कहते हैं, याद रखिएगा। एक विधायी चुनाव के बाद नए निर्वाचित प्रतिनिधि एक विधानसभा बनाते हैं। अब देखिए, जब एक चुनाव हो जाता है तो उसके बाद क्या होता है, एक विधानसभा बनता है और सरकार बनाने के लिए यानी कार्यकारिणी का गठन होता है, तो उसमें व्यस्त हो जाते हैं, कौन सरकार बनेगी, कौन नेता प्रमुख होगा, मतलब कौन मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री बनेगा, फिर उसके बाद किसको क्या कार्यकाल दिया जाएगा। यदि कोई राजनीतिक दल विधायी या राष्ट्रीय चुनावों में अपने दम पर बहुमत हासिल करता है, एग्जाम्पल के तौर पर ले लीजिए बीजेपी जो कि केंद्र में आई, ठीक है, अपने दम पर, तो सरकार का गठन सीधा होता है, यानी राज्य का मुखिया उस दल बहुमत बहुमत वाले पक्ष के नेता को प्रधानमंत्री के रूप में सेवा करने और सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करता है। यहाँ पे कोई भी वो चीज नहीं होती क्योंकि वो एक दल का, एक दल की सरकार बनी है, उसे बहुमत मिला हुआ है एक दल का। तो इस स्थिति में राज्य का जो मुखिया होता है अपनी इच्छा अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति नहीं कर सकता है, ठीक है ना, क्योंकि एक दल की बहुमत, एक दल को बहुमत मिला है, एक जो पार्टी है उसकी सरकार बनी है। लेकिन जब वह बहुमत दल के नेता को प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त कर सकता है, ठीक है ना। इसके बाद प्रधानमंत्री अपनी मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल का गठन करते हैं। हमने देखा है कि फिर विभागों का विभाग जो होते हैं उनको बांटे जाते हैं और दिए जाते हैं और उनकी सलाह पर राज्य के प्रमुख द्वारा नियुक्त किए जाते हैं, ठीक है। तो प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों को विधानसभा के सदस्य होने चाहिए। तो ये हो गया हमारा क्या, आप प्रधान संसदीय प्रणाली में सरकार कैसे होती है। अगर कोई भी पक्ष अपने दम पर विधायी सीटों का बहुमत हासिल करता है तो संसदीय राज्यों में सरकार के गठन के लिए दो विकल्प होते हैं, ठीक है ना। और दोनों ही विकल्प हैं, यानी दोनों ही स्थितियों में राज्य के प्रमुख प्रधानमंत्री की नियुक्ति अपनी इच्छा का उपयोग कर सकते हैं। तो राज्य का प्रमुख एक गठबंधन सरकार, राज्य का प्रमुख यहाँ पे प्रधानमंत्री को कहा गया है, ठीक है ना। राज्य को आप किसी स्टेट से मत समझिएगा। सरकार, सरकार जिसमें दो या अधिक दल होते हैं जिनके पास व्यक्तिगत रूप से विधायी सीटों का बहुमत नहीं होता है, बनाने के लिए पक्ष के का अधिकांश विधायी सीटों की सिफारिश करना पड़ता है, वो उनके लिए जो गठबंधन की सरकार होती है, ठीक है ना, उनमें ऐसा होता है, सीटें निर्धारित होती हैं, फिर उनके लिए जब आवंटन होता है, गठन होता है, तो वहां पे भी बहुत सारी सीटें, बहुत सारे लोग इस पार्टी दल को इतने दिए जाएंगे, इस पार्टी दल से इतने लिए जाएंगे, इस तरह का होता है। तो गठबंधन का जो गठन करने वाले पक्ष होते हैं संयुक्त रूप से सरकार और मंत्रिमंडल पदों के प्रमुख को निर्धारित करते हैं, ठीक है ना। और दूसरा जो होता है वो राज्य का प्रमुख अल्पसंख्यक सरकार होती है। तो ऐसी सरकार जिसे एकात्मक पक्ष द्वारा बनाया जाता है और जिसके पास विधानसभा में सबसे अधिक सीटें सुरक्षित होती हैं और विधायी सीटों का स्पष्ट बहुमत नहीं होता है। यहाँ पर आप इसे तो बहुत अच्छे से आप लिख सकते हैं ना कि किस तरह से एक सरकार का गठन होता है, ठीक है ना, किस तरह से सरकार बनाई जाती है, किस तरह से विभागों का फिर बंटवारा होता है। यही तो है संसदीय प्रणाली जो हम देखते आ रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कुछ ज्यादा और मुझे बताने की जरूरत है, ठीक है ना। देखिए सरकार का संसदीय स्वरूप क्या हो, इसकी प्रमुख विशेषताएं। सरकार का संसदीय स्वरूप यानी संसदीय प्रणाली से मतलब है, इसकी प्रमुख विशेषताएं क्या है, ठीक है। राष्ट्रपति प्रणाली क्या है, अब देख लेते हैं यहाँ पे कि राष्ट्रपति प्रणाली का क्या अर्थ है, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और ये राष्ट्रपति से एक क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट आएगा और एक संसदीय प्रणाली से आएगा। ओके, चलिए राष्ट्रपति प्रणाली देख लेते हैं। तो राष्ट्रपति प्रणाली सरकार का वह स्वरूप है जिसमें सरकार की कार्यकारी और विधायी शाखाएं अलग-अलग होती हैं, ठीक है ना, राइट। क्या सरकार की और का जो विधायी यानी जो कार्य करने वाली सरकार की और जो विधायी यानी कानून बनाने वाली जो शाखाएं होती हैं दोनों अलग होती हैं, ठीक है ना। दोनों में ही आपसी स्वतंत्रता होती है, कोई किसी में आ, टकराव पैदा नहीं करता है, दोनों अलग होती हैं। और कार्यपालिका और विधानसभा को अलग से चुना जाता है। तो कार्य बनाने वाली कार्यपालिका, विधायी कानून बनाने वाली विधानसभा, ठीक है। इसके पास स्वतंत्र शक्तियां होती हैं और कार्यपालिका प्रत्यक्ष रूप से विधानसभा को जवाबदेह नहीं होती है। कार्यपालिका जो कार्य करती है वो विधानसभा के प्रति जवाबदेह नहीं होती है, ठीक है ना, ओके। अब इसे देख लेते हैं, और ना ही विधानसभा द्वारा भंग किया जा सकता है इसे, ठीक है ना, किसे, कार्यपालिका को। अब कार्यपालिका के बारे में यहाँ पे जे डब्ल्यू गार्नर ने कहा है कि राष्ट्रपति सरकार कार्यपालिका, क्योंकि राष्ट्रपति प्रमुख होता है ना इसका, तो ऐसी प्रणाली है जिसमें अगर राष्ट्रपति सरकार आए तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है ना। तो ऐसी प्रणाली है जिसमें कार्यकारी यानी राज्य के प्रमुख और उसके मंत्रियों सहित अपनी अवधि या कार्यकाल के मामले में संवैधानिक रूप से विधानसभा से स्वतंत्र होते हैं और ये अपनी राजनीतिक नीतियों के लिए विधानसभा को जवाबदेह नहीं होते हैं। तो सबसे अच्छा उदाहरण यहाँ पर संयुक्त राज्य अमेरिका का है, जहाँ यह प्रणाली पैदा हुई और इसे Argentina, Brazil, Mexico, Chile, Colombia आदि ने अपनाया है, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका राष्ट्रपति प्रणाली का क्या अर्थ है। अब राष्ट्रपति प्रणाली की विशेषताएं देख लेते हैं जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए, ठीक है ना। तो इस राष्ट्रपति जो प्रणाली है वो संसदीय प्रणाली से अलग होती है। क्यों अलग होती है? देखिए इसमें एक ही मुखिया होता है, सबसे पहली बात, जो कि राष्ट्रपति होता है, ठीक है, एक ही मुखिया। शक्तियों का विभाजन इसमें होता है, राष्ट्रपति की शक्तियां अलग होती हैं, ठीक है ना।
राष्ट्रपति और मंत्रिमंडल के सदस्य इसमें होते हैं। कानून बनाने का अधिकार होता है। जब तक राष्ट्रपति की उसमें मोहर नहीं लगती है और साइन नहीं होते हैं, तब तक कोई भी कानून नहीं बनता है। लास्ट में राष्ट्रपति के पास ही जाता है। कार्यालयों की तय अवधि होती है, ठीक है। चलिए एक एक करके देख लेते हैं। हेडिंग ये लिख लीजिएगा आप, ठीक है। एक ही मुखिया, एक ही मुखिया का मतलब क्या होता है? तो एक ही मुखिया का मतलब होता है कि राष्ट्रपति प्रणाली में एक भी निर्वाचित व्यक्ति होता है और जिसे राष्ट्रपति के रूप में जाना जाता है, सिर्फ एक होता है। और यहाँ पे जैसे कि हेबुड ने कहा है कि एक व्यक्ति दो ताज पहनता है, इसका मतलब है कि राष्ट्रपति राज्य और सरकार का मुखिया होता है, वह सरकार को निर्देश देता है और राजनीतिक जिम्मेदारियों को निभाता है और औपचारिक कर्तव्यों का पालन करता है। तो राष्ट्रपति संसदीय प्रणाली की तरह प्रधानमंत्री की तुलना में बहुत कमजोर होता है और संसदीय प्रणाली के तहत प्रधानमंत्री की तुलना में विधानसभा और इसके सदस्यों पर उसका नियंत्रण कम होता है, ठीक है ना, क्योंकि इसकी शक्तियां जो होती हैं बिल्कुल अलग होती हैं, बांट देती हैं। तो मान लीजिए राष्ट्रपति संसदीय प्रणाली और राष्ट्रपति प्रणाली में अंतर आए लिखने को, तो आपको यही लिखना होगा। क्या लिखना होगा? यहाँ पे ये लिखना होगा कि राष्ट्रपति राज्य और सरकार का मुखिया होता है, वह सरकार को निर्देश देता है, राजनीतिक जिम्मेदारियों को निभाता है। और राष्ट्रपति संसदीय प्रणाली की तरह प्रधानमंत्री की तुलना में, यानी प्रधानमंत्री जो होता है वो शक्तिशाली होता है और संसदीय प्रणाली जो प्रधान राष्ट्रपति होता है वो क्या होता है, शक्ति में कमजोर होता है, ठीक है। और संसदीय प्रणाली के तहत प्रधानमंत्री की तुलना में विधानसभा और उसके सदस्यों को उसका नियंत्रण कम होता है, यानी कि प्रधानमंत्री का अपने सदस्यों पर पूरा नियंत्रण होता है और जो राष्ट्रपति होते हैं उनका नियंत्रण अपने सदस्यों पर कम होता है, ठीक है, राइट। राष्ट्रपति की शक्तियां जो होती हैं उनको विभाजित कर दिया इस प्रणाली में, राष्ट्रपति सॉरी इस प्रणाली में शक्तियों को विभाजित कर दिया जाता है। राष्ट्रपति की शक्तियां होती हैं अलग अलग होती हैं और जबकि उस प्रणाली में शक्तियां एक होती हैं, अलग नहीं होती, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए शक्तियों का विभाजन आ गया, चलिए इसको देख लेते हैं शक्तियों का विभाजन क्या है, ठीक है, राइट। तो देखिए सरकार की राष्ट्रपति प्रणाली को परिभाषित करने वाली प्रमुख विशेषताओं में एक विशेषता है कि इसमें शक्तियों का विभाजन करना, जिसका अर्थ है शक्तियों और जिम्मेदारियों को स्पष्ट रूप से सरकार की तीन शाखाओं विधानसभा, कार्यपालिका और न्यायपालिका में विभाजित कर दिया जाता है। तीन शक्तियां होती है राष्ट्रपति के पास, ठीक है। अब इसको देखिएगा, अलग से क्वेश्चन भी पूछ सकता है, शक्तियों का विभाजन से क्या मतलब है, ठीक है। तो देखिए, या फिर कार्यपालिका, न्यायपालिका और विधानसभा से आप क्या समझते हैं, तो आपको यही लिखना होगा। तो राष्ट्रपति प्रणाली में विधानसभा और कार्यपालिका के बीच शक्तियों का विभाजन मुख्य रूप से कैसे होता है? सबसे पहले कार्यकारी यानी जो राष्ट्रपति और उसके मंत्री होते हैं, विधानसभा से नहीं लिए जाते, बल्कि राष्ट्रपति और विधानसभा को अपने अपने चुनावों से अलग अलग चुना जाता है। इनका राष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? प्रधानमंत्री और उसके जो मंत्रिपरिषद के लोग होते हैं वो लोग करते हैं, ठीक है ना। दूसरा रा, मतलब राष्ट्रपति का कोई इलेक्शन नहीं होता है अलग से, जनता उसमें वोट नहीं डालती है, बल्कि जो मंत्रिपरिषद होता है, जो प्रधानमंत्री होते हैं वो वोट डालते हैं, वो चुनाव करते हैं, ठीक है।
राष्ट्रपति सीधे रूप से निर्वाचन मंडल के प्रति जवाबदेह और जिम्मेदार होता है। अब ये राष्ट्रपति जो होते हैं वो प्रधानमंत्री और जो मंत्रिपरिषद होता है, मंत्रिमंडल, उनके प्रति जवाबदेह होते हैं क्योंकि वो उन्हें चुनते हैं। और ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि उन्हें सीधे तौर पर चुनावों के माध्यम से लोगों द्वारा चुना जाता है, ठीक है ना। किन्हें चुना जाता है? विधान मंत्रिपरिषद के लोगों को, राष्ट्रपति को नहीं। राष्ट्रपति को सीधे चुनाव के द्वारा नहीं चुना जाता है, ठीक है ना। ओके। तीसरा, विधानसभा और राष्ट्रपति को उसकी अवधि की समाप्ति से पहले हटा नहीं सकती है। राष्ट्रपति का काल जो होता है वो पाँच साल का ही होता है, तो विधानसभा उसको उसके अवधि से पहले नहीं हटा सकती है, सिर्फ महाभियोग लगा के सिवा। यानी कुछ ऐसी असाधारण परिस्थितियां होती हैं, यदि ये पाया जाता है महाभियोग की प्रक्रिया के माध्यम से ऐसा कर सकती है, महाभियोग के माध्यम से ही राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है पाँच साल के पहले। महाभियोग क्या होता है? किसी भी ऐसा सरकार को लगता है कि किसी गलत शक्ति का यहाँ पे प्रयोग किया जा रहा है, कुछ राष्ट्रपति के द्वारा गलत काम किया जा रहा है, ठीक है ना, तब उन पे महाभियोग लगाया जाता है, ठीक है, किन्हीं चीजों में गलत जब पाया जाता है। फिर चौथा, राष्ट्रपति विधानसभा के कार्यकाल के समाप्ति से पहले इसे भंग नहीं कर सकता है, ठीक है ना, तो इंपॉर्टेंट ये भी हो गया। फिर पांचवा, राष्ट्रपति सहित कार्यपालिका के सदस्य विधानसभा के सदस्य नहीं बन सकते और विधानसभा के सदस्य भी कार्यपालिका के सदस्य नहीं बन सकते, जो वेरी इंपॉर्टेंट है। तो विधानसभा के सदस्य कार्यकारी शाखा में शामिल होना चाहते हैं तो उन्हें कार्यपालिका में अपने सदस्य से इस्तीफा देना होगा। तो विधानसभा के सदस्य यदि कार्यपालिका में जाना चाहते हैं, शामिल होना चाहते हैं, तो उन्हें सॉरी विधानसभा के सदस्य कार्यकारी शाखा में जाना चाहते हैं तो उन्हें कार्यपालिका में पहले इस्तीफा देना होगा, तब वो कार्यकारी शाखा में शामिल होंगे, यानी कि राष्ट्रपति के पास शामिल होंगे। तो बहुत सी ऐसी प्रक्रियाएं होती हैं, कुछ ऐसे रूल्स बने हुए हैं शक्तियों के विभाजन में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे जरूर देख लीजिएगा आप शक्तियों का विभाजन, ठीक है ना। चलिए राष्ट्रपति और मंत्रिमंडल के सदस्य देख लेते हैं। अब अब देख लेते हैं राष्ट्रपति और मंत्रिमंडल के सदस्य, ठीक है ना। देखिए एक्चुअली राष्ट्रपति प्रणाली में क्या होता है कि जो राष्ट्रपति होता है अपने मंत्रिमंडल के सदस्य और नियुक्त करने और सरकार बनाने की पूरी स्वतंत्रता उनको होती है, लेकिन जो सदस्य वो बनाएंगे वो विधानसभा से बस नहीं होने चाहिए, ठीक है ना। सरकार के संसदीय स्वरूप में मंत्रियों की मंत्रिपरिषद सरकार के मुखिया सहयोगी के रूप में काम करे। सरकार का एक संसदीय मंत्रिपरिषद होता है ना, वो सरकार के मुखिया के रूप में सहयोगी के रूप में कार्य करती है और उनके पास पार्टी में अपना शक्ति आधार और विधानसभा में सहयोग भी होता है। लेकिन राष्ट्रपति प्रणाली में क्या होता है कि मंत्रिमंडल के सदस्यों को राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है और वह राष्ट्रपति के नीति निर्माता नहीं होते, बल्कि उन्हें नीति सलाहकार नीति सलाह के रूप में नियुक्त किया जाता है और वह व्यक्तिगत तौर पर लोगों को या विधानसभा को नहीं बल्कि राष्ट्रपति को जवाब देते हैं।
जो प्रधानमंत्री, जो मंत्रिपरिषद में लोग होते हैं, जो सरकार के मुखिया के रूप में काम करते हैं, सहयोगी सरकार के मुखिया के सहयोगी के रूप में काम करते हैं, उनमें क्या होता है कि शक्ति के आधार पर विधानसभा में भी सहयोग होता है, वो लोगों के प्रति जवाबदेह होते हैं। लेकिन जो राष्ट्रपति अपना मंत्रिमंडल बनाते हैं, लोगों को नियुक्त करते हैं, वो राष्ट्रपति के निर्मा, राष्ट्रपति की नीति के निर्माता नहीं होते हैं, बल्कि नीति सलाह के रूप में काम करते हैं और वो विधानसभा के नहीं बल्कि राष्ट्रपति के प्रति जवाबदेह होते हैं, जबकि मंत्रिपरिषद के लोग विधानसभा के प्रति जवाबदेह होते हैं, ठीक है ना। तो राष्ट्रपति ही अपने प्रशासन के लिए लोगों के प्रति उत्तरदायी होता है। तो यहाँ पे ये पता चलता है कि राष्ट्रपति के पास अपने मंत्रिमंडल को नियुक्त करने और उन्हें खारिज करने की पूरी स्वतंत्रता होती है। क्यों? क्योंकि वह राष्ट्रपति के अधीन काम करते हैं, उनके पास निर्णय लेने की कोई शक्ति नहीं होती है, ठीक है ना। और इसी तरह से राष्ट्रपति सरकार में एक तरफा कार्यकारी जिम्मेदारी होती है और संसदीय सरकार की तुलना में इस सरकार में मंत्रिमंडल के पास निर्णय लेने की शक्ति नहीं होती है। सरकार के जो मंत्रिपरिषद होता है, सरकार का जो होता है, उसमें मंत्री जो होते हैं, जो विधानसभा के प्रति जवाबदेह होते हैं, वो चाहे तो इस्तीफा दे सकते हैं, उस सरकार से भी इस्तीफा दे के दूसरी सरकार ज्वाइन कर लेते हैं, दूसरी पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं, जो होता है हम लोग जनरली देखते हैं। लेकिन राष्ट्रपति प्रणाली में ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। कानून बनाने का अधिकार, अच्छा, कानून बनाने का जो अधिकार है, तो राष्ट्रपति प्रणाली की कार्यपालिका संसदीय सरकार की कार्यपालिका की तुलना में कानून बनाने का बहुत कम अधिकार रखती है। जितना अधिकार सरकार को मिला है, ठीक है ना, उससे कम अधिकार राष्ट्रपति को मिला है। अमेरिकी राष्ट्रपति उदाहरण के लिए कांग्रेस संयुक्त राज्य अमेरिका की जो विधानसभा है, तो अमेरिकी राष्ट्रपति द्वारा पारित कानून को वीटो खारिज कर सकता है, लेकिन कार्यपालिका दो तिहाई बहुमत मतों के साथ इस वीटो को भी खारिज कर सकती है। देखिए ये है वहां पे, और जिसके बाद राष्ट्रपति संधियों पर हस्ताक्षर कर सकता है, लेकिन ऐसी संधियों को सीनेट यानी ऊपरी सदन के अनुमोदन की आवश्यकता होती है। तो मुख्य रूप से अपने चयन, कार्यकाल और सदस्य सदस्यता के मामले में कार्यकारी और विधायी शाखाओं के आपसी स्वतंत्रता की वजह से विधानसभा एक संसदीय प्रणाली की विधानसभा की तुलना में अधिक स्वतंत्र विधायी निकाय है। तो यहाँ पे मैं आपको समझा देती हूँ कि कानून बनाने का अधिकार जो होता है यहाँ पे संसदीय जो सरकार होती है उसकी तुलना में बहुत कम होता है राष्ट्रपति प्रणाली के पास। यहाँ पे अमेरिका का एग्जाम्पल दिया हुआ है कि मान लीजिए अमेरिका का जो राष्ट्रपति है, क्योंकि वो सर्वोच्च होता है वहाँ पे, तो वो कोई कानून पारित करता है, ठीक है ना, तो उसके द्वारा पारित कानून को वीटो जो है, यानी कि वीटो का मतलब होता है वीटो कर सकता है यानी खारिज कर सकता है, लेकिन जो कार्यपालिका होती है वो दो तिहाई बहुमत मतों के साथ इस वीटो को ही खारिज कर सकती है। राष्ट्रपति ने उस कानून को क्या किया, खारिज किया, लेकिन कार्यपालिका जो है अगर दो तिहाई बहुमत मिल गया तो उस वीटो को भी खारिज कर सकती है, ठीक है ना।
तो इसके साथ क्या होता है कि राष्ट्रपति जो होता है संधियों पर हस्ताक्षर कर सकता है, ठीक है ना, और लेकिन ऐसी संधियों को सीनेट जो अमेरिका का ऊपरी सदन होता है वहां पे अनुमोदन की भी आवश्यकता होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या हो गया कि कानून बनाने का अधिकार भी जो होता है बहुत कम होता है राष्ट्रपति को, अगर हमारे यहाँ पे देखा जाए तो खास तौर पे। कार्यालयों की तय अवधि वही है। राष्ट्रपति प्रणाली की एक अन्य विशेष विशेषता इसकी तय अवधि होती है कि राष्ट्रपति और विधानसभा एक तय अवधि के लिए चुने जाते हैं, पांच साल के लिए, और दोनों ही अवधि पूरी होने के पहले एक दूसरे को हटा नहीं सकते हैं। तो राष्ट्रपतियों की तय अवधि के लिए अलग से चुना जाता है और तय अवधि राज्यों के अनुसार चार, पाँच से छह साल की हो सकती है। हमारे भारत में पाँच साल है और उनका कार्यकाल संसदीय प्रणाली की तरह विधानसभा के समर्थन पर निर्भर नहीं होता है, ठीक है ना। तो इसका मतलब है कि विधानसभा अवधि की समाप्ति से पहले असाधारण परिस्थितियों में महाभियोग प्रक्रिया का प्रयोग करके राष्ट्रपति को उनके पद से हटा दिया जा सकता है, ठीक है ना। और राष्ट्रपति को, अब यहाँ पे एक चीज और है, इसमें असाधारण मापदंडों की जरूरत होती है, तो राष्ट्रपति को हटा नहीं सकती है, मतलब सिर्फ महाभियोग प्रक्रिया के माध्यम से ही राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है, उसके अलावा किसी और भी चीज से राष्ट्रपति को नहीं हटाया जा सकता है। और इसी तरह राष्ट्रपति विधानसभा भंग नहीं कर सकता और ना ही इसके सदस्यों को हटा सकता है, क्योंकि उसके पास लोकतांत्रिक जनादेश होता है, ठीक है ना। किसके पास? विधानसभा के पास। ओके, <clears throat> तो ये हो गया, ठीक है। चलिए आप देख लेते हैं कि राष्ट्रपति, संसदीय और राष्ट्रपति प्रणाली फायदे और नुकसान, ये नहीं देखेंगे, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। संसदीय प्रणाली के फायदे और नुकसान भी हम नहीं देखेंगे, ये आपको देखना तो आप देख लीजिएगा। राष्ट्रपति प्रणाली के फायदे और नुकसान ये भी हम नहीं देखेंगे। यहाँ पे आप कह सकते हैं फायदे नुकसान क्या है। संसदीय प्रणाली की तरह राष्ट्रपति की प्रणाली की अपनी शक्तियां कमजोर होती हैं अधिवक्ताओं के लिए। राष्ट्रीय राष्ट्रपति प्रणाली आगे बताए हुए फायदों की वजह से संसदीय प्रणाली से बेहतर होती है, ठीक है ना। और इसमें सबसे पहले विधायी और कार्यकारी शाखाओं के बीच शक्तियों का विभाजन होता है, जो कर्मचारियों के वर्चस्व की समस्या को रोकता है, सीमित सरकार स्थापित करता है, इस वजह से व्यक्तिगत अधिकार और स्वतंत्रता की रक्षा करता है। और ऐसा भी संभव है कि संसदीय प्रणाली में हर एक पार्टी केवल अपने समर्थकों का ही प्रतिनिधित्व करती है, लेकिन इससे अलग राष्ट्रपति प्रणाली में यह एकल राष्ट्रीय स्तर पर निर्वाचित होते हैं, ठीक है ना। तो बहुत सारी चीजें इसमें होती हैं। ओके, तो ये जो ओके ये यूनिट जो है यहाँ पे ख़त्म होती है। हमारी जो नेक्स्ट यूनिट होगी वो होगी आपकी संघीय और एकात्मक व्यवस्था, तो हम नेक्स्ट वीडियो में ले लेंगे, ठीक है ना। तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ग्रुप से जुड़ जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक दिया हुआ है। ओके, चलिए फिर टेक केयर, बाय।